नमस्ते मित्रों, सभी को जय श्री राम। आज हम जानेंगे अयोध्या में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह की होने लगी तैयारी। विश्व हिंदू परिषद ने घोषणा की है कि अयोध्या में भगवान श्री रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने वाले सभी संतों और भक्तों के लिए भोजन एवं रहने की व्यवस्था करेंगे। बजरंग दल 30 सितंबर से 15 अक्टूबर तक दो हज़ार दो सौ इक्यासी शौर्य यात्राएँ निकालेंगे और देश के पाँच लाख से अधिक गाँवों को जोड़ें, जोड़ेगा। इस, इन यात्राओं के दौरान यात्रा मार्ग पर धार्मिक सभाओं का भी आयोजन किया जाएगा। विश्व हिंदू परिषद के कार्यकारी अध्यक्ष ने कहा कि युवा शक्ति का यह महान अभियान देश में आंतरिक और बाहरी चुनौतियों का सामना करने के लिए हिंदू समाज में एकता और सामाजिक समन्वय के रूप में संकल्प पैदा करेगा। उन्होंने बताया कि प्रतिष्ठा समारोह के दिन देश भर में के मठ मंदिरों में पूजा, यज्ञ, हवन और आरती की जाएगी। साथ ही साथ घर में राम भक्त राम रात में पाँच दीपक जरूर जलाएँगे और करोड़ों भक्तों के बीच प्रसाद भी बांटा जाएगा। उन्होंने कहा कि राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह का कार्यक्रम प्रत्येक राम भक्त का कार्यक्रम बनाना चाहिए, ताकि न केवल देश में रहने वाले लोग बल्कि विदेश में रहने वाले लोग भी इस महान महोत्सव में भाग ले सकें। कुमार ने कहा कि दिवाली पखवाड़े के दौरान देश के संत भी पद यात्रा करेंगे और गांवों और शहरों में हिंदुओं की बैठक करेंगे। उन्होंने कहा, गाँव और युवाओं में मंदिर की प्रतिष्ठा से पहले देश में हिंदू एकता की व्यापक जागृति होनी और समाज एकजुट होगा। सामाजिक समन्वय की संस्था के रूप में इन युगों युगों तक याद किया जाएगा। बैठक के मौजूद सभी विहिप नेताओं ने इस आंदोलन को व्यापक स्वरूप देने का निर्णय लिया है। इससे पहले बैठक में शामिल होने आए प्रतिनिधियों ने राम जन्मभूमि पर चल रहे सघन निर्माण कार्य का अवलोकन किया और राम के दर्शन भी किए। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले सारे काम होंगे पूरे। मंदिर निर्माण समिति की बैठक में हुई बात। अयोध्या एयरपोर्ट के निर्माण का कार्य अंतिम चरण में पूरा होगा। साल के अंत तक शुरू होगा उड़ान। जय श्री राम।
तो आप जान रहे हैं कि जैसे कि ये अभी जनवरी में 22, 23, 24 जनवरी में प्राण प्रतिष्ठा होगा राम मंदिर का, जनवरी 2024।